राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह, बड़ों को चरण इस पर, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको अनंत चतुर्दशी की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। आइए अब हम अनंत चतुर्दशी की व्रत कथा सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक साहूकार सेठ सेठानी अपने इकलौते बेटा बहू के साथ रहते थे। बेटा परदेश कमाने गया हुआ था। पहले की जमाने की सासुएं बड़ी ही चालाक और चतुर होती थी। उन दोनों सेठ सेठानी का नित्य का नियम था कि वे रोज खाना आदि खाने के बाद मंदिर दर्शन करने को जाते थे तो शाम को ही घर लौटते थे। तो साहूकारनी ने सोचा कि बेटा परदेश कमाने गया है, हम रोज मंदिर जाते हैं, पीछे से बहू घर में अकेली रहेगी तो कहीं उसका आना जाना पड़ोस की औरतों के साथ न हो जाए, कहीं बहू पड़ोसनों की सिखाई सीख में न आ जाए। तो सेठानी मंदिर जाने से पहले एक कटोरी मूंग और एक कटोरी चावल मिलाकर रख देती और बहू से कहती कि बहू मूंग और चावल अलग अलग कर लेना और शाम को मूंग अलग और चावल अलग उबाल कर रख देना और बहू परिंडे का पानी और चूल्हे की आंच भी मत बुझने देना। सास ससुर के मंदिर जाने के बाद बहू ऐसा ही करती। जब तक मूंग चावल को वह अलग अलग करती तब तक शाम हो जाती और सास ससुर भी मंदिर से लौट आते। इस तरह समय निकलने लगा। तब एक दिन सास ससुर के मंदिर जाने के बाद परिंडे का पानी भी खत्म हो गया और चूल्हे की आंच भी बुझ गई। तो बहू भागी भागी पड़ोस में से चूल्हे की आंच मांगने के लिए गई। तो सभी पड़ोसनें एक जगह बैठकर पूजा कर रही थी और कथा कहानियां सुन रही थी। बहू ने उनसे चूल्हे की आंच मांगी तो पड़ोसन ने कहा कि बहू हम आज के दिन कुछ नहीं देते। बहू ने पूछा कि आज ऐसा क्या है जो आप कुछ नहीं देते हैं? तो पड़ोसने बोली कि बहू आज हमारा अनंत चतुर्दशी का व्रत है। आज हम अनंत देव भगवान की पूजा कर रहे हैं और व्रत रखते हैं और बिना नमक का रोट खीर व बूरा घी के साथ भगवान को भोग लगाते हैं और वो ही प्रसाद के रूप में हम व्रत में खाते हैं। तब साहूकार की बहू ने कहा कि इस व्रत को करने से क्या होता है? तो उनमें से एक औरत बोली कि बहू इस व्रत को करने से धन चाहने वाले को धन, विद्या चाहने वाले को विद्या, संतान चाहने वाले को संतान और बिछड़ों का मिलन होता है। तब साहूकार की बहू ने उनसे अनंत देव भगवान के व्रत की पूरी विधि जानी। फिर बहू घर आई, उसने सबसे पहले घर की साफ सफाई करी, परिंडे का पानी भरा, चौके को गाय के गोबर से लिपा, फिर उसने बिना नमक का रोट बनाया, खीर बनाई। तब तक शाम हो गई। सास ससुर भी घर आ गए।
उन्होंने आते ही बहू से पूछा कि बहू, आज तुम ये क्या कर रही हो? तब बहू ने कहा कि सासू माँ, आज गलती से परिंडे का पानी और चूल्हे की आंच दोनों ही खत्म हो गई थी, तो मैं पड़ोस में मांगने गई तो वहाँ सभी अनंत चतुर्दशी की पूजा और व्रत कर रहे थे, इसलिए आज मैंने भी व्रत रखा है। सास बोली कि बहू, इस व्रत की क्या जरूरत थी, हमारे यहाँ कोई यह व्रत नहीं करता। तब ससुर ने कहा कि भगवान, कोई बात नहीं, अगर बहू यह व्रत करना चाहती है तो इसे रखने दो। उधर इस व्रत के करने के प्रताप से भगवान अनंत देव प्रसन्न हो गए और उसका पति बारह साल बाद परदेश से खूब सारा धन कमाकर लौट रहा था। जब साहूकार का बेटा घर आ रहा था तो रास्ते में जंगल में उसे एक सर्प मिला। वह सर्प साहूकार के पुत्र को देखकर फुफकार भरने लगा और बोला कि मैं तुझे डसूंगा। तो साहूकार का बेटा बोला, हे सर्प देवता, मैं परदेश से बारह साल बाद अपने माता पिता और पत्नी से मिलने जा रहा हूँ। हे सर्प देवता, मैं मेरे बूढ़े माता पिता से मिल लूँ, फिर उसके बाद आप मुझे डस लेना। तो सर्प बोला कि मुझे मानव जाति पर तनिक भी भरोसा नहीं है। साहूकार का बेटा बोला कि हे सर्प देवता, मैं रात्रि में पलंग पर चादर नीचे लटका दूंगा, आप चादर पर रेंग कर आना और मुझे डस लेना। तब सांप ने उसे जाने दिया। साहूकार का बेटा घर आया। माता पिता अपने बेटे से मिलकर बहुत खुश हुए, लेकिन बेटा उदास बैठा हुआ था। साहूकार दंपति ने सोचा कि इतनी दूर की परदेश यात्रा करके घर लौटा है, यात्रा की थकान के कारण बेटा उदास है, सुबह तक सब ठीक हो जाएगा। उधर बहू घर में अनंत चतुर्दशी की पूजा में व्यस्त थी। पूजा करके जब उठी तो उसे पति के दर्शन हुए। बहू पति से मिलकर बहुत खुश हुई। फिर उसने चार थालियों में रोट परोसा। बेटा बोला कि मैं भोजन बाद में करूंगा, आप सब भोजन कर लो। तब साहूकार दंपति ने भोजन खाया और बहू ने भी अपना अनंत चतुर्दशी का व्रत खोला। उसके बाद साहूकार दंपति सोने चले गए। बहू भी दिन भर की थकी थी तो बिस्तर पर लेटते ही नींद आ गई, लेकिन साहूकार के बेटे की आंखों में नींद ही नहीं थी। वह बिस्तर पर पड़ा पड़ा सब देख और सुन रहा था। तभी थाली में रखे हुए रोट आपस में बातें करने लगे कि आज साहूकार के बेटे की बहू ने अनंत चतुर्दशी का पहला व्रत रखा है और बारह साल बाद आज उसका पति घर लौटा है और आज ही अर्धरात्रि में उसके पति को सांप डसने आएगा। अगर आज हमने इसके सुहाग की रक्षा नहीं करी तो कलयुग में हमें कौन मानेगा।
तब रोट में से सभी चीजें बाहर निकल आई, दूध, घी, शक्कर, काजू, बादाम, चावल, चना, सभी सातों के सातों चीजें रोट में से बाहर आ गए और उनमें से कोई ढाल बन गया, कोई तलवार, कोई छुर्रा, कोई फरसा, कोई लकड़ी तो कोई चाकू बन गया। तभी अर्धरात्रि को सर्प आया तो रोट में से निकले सभी चीजें जो हथियार बन चुके थे, उन हथियारों ने सांप को मारकर टोकरे के नीचे छुपा दिया और वे वापस रोट में बदल गए। साहूकार का पुत्र पलंग पर पड़े पड़े यह सब देख और सुन रहा था। उसे बहुत आश्चर्य हुआ और साथ ही सांप के मरने की उसे खुशी भी हुई। तभी उसने अपनी पत्नी को जगाया और बोला कि मुझे नींद नहीं आ रही, तुम मेरे साथ थोड़ी देर के लिए चौपड़ पासा खेलो। तो दोनों पति पत्नी देर रात तक चौपड़ पासा खेलते रहे तो सुबह वे जल्दी नहीं उठ पाए। सुबह रोज की तरह साहूकार दंपति जल्दी उठ गए। तब साहूकारनी अपने पति से बोली कि सुनो जी, हमारा बेटा तो यात्रा से थका मांदा घर लौटा था, इसलिए वह सुबह जल्दी नहीं उठा, लेकिन आज तो बहू भी नहीं उठी। तब वे दोनों अपने बेटा बहू को जगाने उनके कमरे में गए। कमरे के बाहर खून बिखरा देखकर वे जोर जोर से रोने चिल्लाने लगे कि कोई हमारे बेटा बहू को मार कर चला गया। जब बेटा बहू ने माता पिता के रोने की आवाज़ें सुनी तो कमरे के अंदर से बेटे ने कहा कि माँ बाबूजी, आप खून को साफ करवा दीजिए, हमारा बैरी दुश्मन मारा गया। तब साहूकार दंपति ने खून साफ करवाया। तब बेटे ने माँ से कहा कि माँ, आपने मेरी दीर्घ आयु के लिए कोई पूजा पाठ व्रत किया था क्या? तो माँ ने कहा कि बेटा, मैंने तो कोई व्रत और पूजा पाठ नहीं करी। तब बहू ने कहा कि मैंने किया था, मैंने अनंत चतुर्दशी का व्रत और पूजन किया था। तब बेटे ने अपने माता पिता और पत्नी को रोट की बातें करने वाली बात और सर्प वाली बात बताई। तब बेटा बोला कि माँ, आज मैं तेरी बहू के इस व्रत के प्रताप से जीवित बचा हूँ। तब सास ने बहू के चरण पकड़ लिए तो बहू बोली कि सासू माँ, उल्टी गंगा नहीं बहती, आप अनंत देव भगवान के चरण पकड़िए, मैं आपके चरण पड़ूंगी। जब पूरे गांव वालों को इस खबर का पता चला तो सभी साहूकार के घर आकर पूछने लगे। तब साहूकार ने पूरी नगरी में ये ढिंढोरा पिटवा दिया कि सभी अनंत चतुर्दशी का व्रत करें और पूजन करें, क्योंकि इस व्रत को करने से सभी की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। हे अनंते भगवान, जैसे आपने साहूकार के बेटे की बहू का सुहाग बचाया, वैसे सबका करना, कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की।
इस तरह आज मैंने आपको अनंत चतुर्दशी की एक पौराणिक कहानी सुनाई। आशा करती हूँ आपको ये जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।